Hi mommies and daddies, welcome back to MomCom India. ऐसा बताया जा रहा है कि covid की Third Wave बच्चों को सबसे ज़्यादा अफेक्ट करेगी। वाइल एज पेरेंट्स हम सब चाहते हैं कि ऐसा ना हो, बट अगर ऐसा होता है तो हमारे पास बस कुछ ही महीने हैं इस वेव के लिए प्रिपेयर करने के लिए। इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी 10 प्रिपरेशंस जो हमें अभी से शुरू करनी है ताकि हम अपने बच्चों को इस वेव से ज़्यादा से ज़्यादा बचा सकें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे आगे भी शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके। पहला प्रिपरेशन है वैक्सीनेशन। बच्चों के लिए अभी वैक्सीनेशन ट्रायल्स शुरू होने वाले हैं, बट 18 साल से ऊपर के लोगों के लिए वैक्सीनेशन अवेलेबल है। अगर आप एक पेरेंट हैं तो कोशिश कीजिए कि आप और आपके घर में बाकी जितने भी केयर गिवर्स हैं अगस्त सितंबर तक के टाइमलाइन तक दोनों वैक्सीन डोजेज ले लें। इस टाइम पे सिर्फ तीन कैटेगरी ऑफ लोग हैं जो वैक्सीन नहीं ले सकते हैं। नंबर वन जो प्रेग्नेंट हैं, नंबर टू जो बच्चे हैं 18 साल से छोटे, और नंबर थ्री जिनको covid से रिकवर हुए अभी तीन महीने पूरे नहीं हुए हैं। अगर आप एक तीन कैटेगरी में फॉल नहीं करते हैं तो प्लीज जाके अपनी वैक्सीन को जल्द से जल्द लगवा लीजिए। दूसरा, अगर बच्चों में आपको कोई भी सिम्टम दिखता है, कोई भी अनयूजुअल तकलीफ दिखती है, तो सबसे पहले आपको डॉक्टर को कंसल्ट करना है इमीडिएटली। डॉक्टर अगर सजेस्ट करें कि ये सिम्टम्स covid के हो सकते हैं तो आपको टेस्ट कराना है। और तीसरा, आपको इमीडिएटली बच्चे के साथ आइसोलेट होना है। जो भी एक पेरेंट बच्चे के साथ आइसोलेट हो सके उन्हें आइसोलेट होना है ताकि वो बाकी घर में ना फैले। जिन कंट्रीज में देखा जा रहा है कि इस टाइम पे बच्चों में इन्फेक्शन काफ़ी आ रहा है, वहां पे डॉक्टर्स ये सजेस्ट कर रहे हैं कि तीन तरीके की गलतियां हो रही हैं। नंबर वन, पेरेंट्स बच्चों को डॉक्टर के पास बहुत ही लेट ला रहे हैं, जिस केस में जो डिसीज है वो काफ़ी ज़्यादा स्प्रेड हो चुकी होती है। नंबर टू, ज़्यादा टेस्ट या तो अवेलेबल नहीं है या फिर पेरेंट्स टेस्ट कराने से रेजिस्ट करते हैं, वो टेस्ट नहीं करवाना चाहते, जिसकी वजह से ट्रीटमेंट करना मुश्किल हो जाता है। और नंबर थ्री, अगर आप कंजस्टेड जगहों में रहते हो या घर में बहुत सारे लोग हैं तो टाइमली आइसोलेशन करना मुश्किल होता है, जिसकी वजह से ये फटाफट औरों में भी फैल जाता है। तीसरा प्रिपरेशन है उन बच्चों के लिए जो ओबीस हैं, यानी जिनका वजन अपनी एज के अकॉर्डिंगली ज़्यादा है। ऐसा भी एक डेटा निकल के आ रहा है जो ये सजेस्ट कर रहा है कि जिन बच्चों में मोटापा ज़्यादा है उनको covid ज़्यादा अफेक्ट करता है, उनमें कॉम्प्लिकेशंस होने के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। तो अभी आपके पास टाइम है, अगर आपके बच्चे ओबीस हैं, उनमें मोटापा ज़्यादा है, तो उनकी डाइट और उनकी एक्टिविटी के थ्रू आप इस चीज़ को थोड़ा सा कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके बच्चे का वेट उसकी एज के अकॉर्डिंगली ठीक है या नहीं, तो आप गूगल से ये वेट चार्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं और उसके थ्रू ये चेक कर सकते हैं। चौथी प्रिपरेशन है बच्चों के विटामिन डी लेवल को हाई रखना। अब बच्चे बिल्कुल घर में बंद हैं, उन्हें धूप भी नहीं मिल रही है, तो डेफिनेटली उनके विटामिन डी लेवल जो बॉडी में ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे थे वो भी कम हो गए हैं। और ये भी एक स्टडी आ रही है जो ये सजेस्ट करती है कि जिनकी बॉडी में विटामिन डी लेवल कम होता है उसको covid ज्यादा इफेक्ट करता है, वहां पे अगेन कॉम्प्लिकेशंस होने के चांसेस होते हैं।
इसीलिए आप नोटिस करेंगे कि जिन बड़ों को भी covid हो रहा है उनकी रेगुलर मेडिकेशन में विटामिन डी भी प्रिस्क्राइब किया जा रहा है ताकि ये लेवल उनकी बॉडी में अच्छा रहे। तो अभी से हमें अपने बच्चों के विटामिन डी लेवल पे काम करना है, क्योंकि विटामिन डी ओवरनाइट नहीं बढ़ता है, इसको बढ़ने में अराउंड छः महीने बॉडी में लग जाते हैं। ये आप सप्लीमेंट्स के थ्रू भी कर सकते हैं अपने डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करा के। अदरवाइज आप बच्चों की डाइट में एग योक डालिए, काउ घी डालिए, सालमन फिश डालिए, मशरूम्स डालिए, इन सब के थ्रू उन्हें बहुत अच्छी मात्रा में विटामिन डी मिलता है। अलॉन्ग विद that अगर आप सुबह के टाइम बालकनी में या अपनी छत पे उनको लेके आधा घंटा बैठ सकें तो भी उनको बहुत अच्छे से विटामिन डी मिल जाता है। पांचवा स्टेप है कि हमें खुद और बच्चों को ऐसी आदत डालनी है कि हम शेयरिंग अवॉइड करें और बच्चों को किस करना अवॉइड करें। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा इन्फेक्शन के स्प्रेड को रोकने से। ऐसा बोला जा रहा है कि वाइल बच्चे सबसे ज़्यादा इफेक्ट होंगे बट बच्चों को इन्फेक्शन बड़ों से ही आएगा, इसीलिए जितने ज़्यादा लोग वैक्सीनेट होंगे बच्चों के इन्फेक्ट होने के चांसेस और कम हो जाएंगे। अब बड़े बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा इन्फेक्शन कैसे देते हैं? जब हम हाथ से खाना खिलाते हैं और हमारे हाथ में वायरस है, जब हम बच्चे को किस कर रहे हैं और हमारे सलाइवा में वायरस है, या फिर हम covid अप्रोप्रिएट बिहेवियर बच्चों के साथ फॉलो नहीं कर रहे हैं, हम चीज़ों को शेयर कर रहे हैं, जैसे जिस ग्लास में पानी पिया वही बच्चे को दे दिया, जिस स्पून से खुद खाया वही बच्चे को दे दिया। इन सारी हैबिट्स को हमें इस पीरियड के लिए डेफिनेटली चेंज करना है। अगला स्टेप है बच्चों की इम्यूनिटी पे काम करना। बच्चों की इम्यूनिटी दो तरीके से बढ़ती है। सबसे पहला है न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन में बच्चों की इम्यूनिटी कैसे बढ़ाएं, इसके ऊपर काफ़ी सारे वीडियोस हैं, मेरे चैनल पे भी हैं, यूट्यूब पे भी हैं, गूगल पे भी इंफॉर्मेशन है, आप वहाँ से पिक कीजिए। अगर आप चाहते हैं मैं सेपरेट वीडियो करूँ तो कॉमेंट करके बताइए। और दूसरा तरीका होता है बच्चों की activity. 60 to 90 minute physical activity बच्चों की इम्यूनिटी में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। वाइल बच्चे बाहर नहीं जा सकते बट आप घर पे ही 60 to 90 minute physical activity ज़रूर प्लान कीजिए। अगला स्टेप है ब्रेस्ट फीडिंग। काफ़ी मदर्स का ये क्वेश्चन होता है कि क्या हम इस टाइम पे बच्चों को वीन कराना शुरू कर दें, ब्रेस्ट मिल्क से ऑफ कराने लग जाएं, क्योंकि क्या पता हमें covid हो गया तो हम बच्चों को फीड नहीं करा पाएंगे। ये सब गलत है, ये बहुत बड़ा मिथ है। आपको बच्चों को जितना हो सके ब्रेस्ट मिल्क देना है because इसी से उनकी इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग होती है। अगर आपके अंदर एंटीबॉडीज हैं तो वो भी बच्चे की बॉडी में जाके उसको स्ट्रांग बनाती हैं। तो प्लीज़ ब्रेस्ट फीडिंग कंटिन्यू कीजिए but with covid appropriate behaviour. अगला स्टेप है कि बच्चे की जो रेगुलर वैक्सीन्स हैं उसको बिल्कुल अप टू डेट करा दीजिए। मेक श्योर बच्चों को जितने भी शॉट्स वगैरह लगने हैं उनके रेगुलर स्केड्यूल के वो सारे लग गए हों, ताकि उनकी इम्यूनिटी इन जनरल स्ट्रांग हो टुवर्ड्स अदर डिसीजेज ऑल्सो। अगला स्टेप है बच्चों को covid अप्रोप्रिएट बिहेवियर सिखाना, मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग और हाथों को वॉश करना अच्छे तरीके से सोप से। ये हमें बच्चों को सिखाना है ताकि वो खुद भी अपने आप को इन्फेक्शन से बचा सकें। एंड लास्ट जो मुझे लगता है बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है और बहुत बड़ी गलती काफ़ी लोगों से वेव टू के टाइम पे हुई है, वो है कि आप covid के नंबर्स को क्लोजली वॉच कीजिए अपने एरिया में, और जैसे ही आपको लगे कि नंबर्स बढ़ने शुरू हो रहे हैं इवन इन स्मॉल क्वांटिटी, अगर आपके घर में बच्चे हैं तो do a complete shutdown. Government के या स्टेट के शटडाउन होने का वेट मत कीजिए। I know ये डिफिकल्ट होगा स्पेशली उन फैमिलीज़ के लिए जिसमें घर में किसी को बाहर जाना ही पड़ता है ब्रेड अर्न करने के लिए, बट अगर आपके घर में बच्चे हैं और आपको वेव थ्री से उन्हें बचाना है तो शट डाउन। शट डाउन मतलब जैसे हम लॉकडाउन में रहते हैं उस तरीके से हमें सारे मेजर्स को फॉलो करना है, बच्चों को पहले से ही घर में रखना है, सारे सैनिटाइजेशन हाइजीन को फॉलो करना है ताकि हम इस वेव में नहीं फंस जाएं। जब वेव टू आया था तो बहुत लोगों को लग रहा था कि ये जो नंबर्स बढ़ रहे हैं ये एक मिथ है, ये इसलिए हो रहा है क्योंकि मीडिया हाइप्ड है, वैक्सीनेशन लोग कराएं इस वजह से ऐसे दिखाया जा रहा है, बट रियलिटी टोटली डिफरेंट थी। हम लोग इसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे and what has happened has totally shaken the nation. So guys, wave three के लिए हमें बहुत ही विजिलेंट रहना है। क्लोजिंग करते हुए मैं ये ज़रूर बोलूँगी कि वाइल हम ये सब कर रहे हैं बट मन में एक पॉजिटिविटी रखना बहुत ज़रूरी है कि हो सकता है हम इस वेव को टोटली अवॉइड कर लें। स्टेट्स, गवर्नमेंट सब अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि इंडिया में वैक्सीनेशन बढ़े और बच्चों की वैक्सीन पे भी काम ऑलरेडी शुरू हो चुका है। सो यू नेवर नो कि तीन महीने बाद, छः महीने बाद जो हम फ्यूचर प्रिडिक्ट कर रहे हैं वैसा बिल्कुल भी नहीं हो। बट ये वीडियो इसलिए बनाया है कि अगर ऐसा होता है तो हम अपनी तरफ से क्या तैयारी कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you guys, stay safe and stay healthy everyone.